तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं टॉप 100 Important Formula सूत्र दोस्तों, जो परीक्षा में काफ़ी बार पूछे जाते हैं, लगभग बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जो भी छात्र ट्वेल्व के मैथ्स रखे हैं या फिर इंटरमीडिएट में एग्जाम देने वाले हैं गणित का दोस्तों, तो ये वीडियोज आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। लास्ट तक देखिएगा, हम लोग यहाँ पे 100 Important Formula देखेंगे जो डायरेक्ट पूछे जाते हैं या फिर इससे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक सभी देखना, बहुत ही शानदार ये क्लासेज होने वाले हैं दोस्तों वीडियो, ठीक है। एक एक फार्मूला को हम लोग यहाँ पे देखेंगे किस तरीके से आपको याद करने हैं, ठीक है। अगर कोई छात्र नए हैं दोस्तों इस चैनल पे तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जैसे हम लोग न्यू वीडियो लेकर आऊँगा तो, ठीक है। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए दोस्तों। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस या फिर इस तरह के फार्मूला और भी डाउनलोड करना चाहते हैं सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो इस वेबसाइट पे जाकर तैयारी कर सकते हो दोस्तों, Stark study point dot com इसी चैनल की ऑफिशियल वेबसाइट है, तो जाके आप लोग जरूर प्रैक्टिस सेट कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या फिर डायरेक्ट गूगल पे सर्च कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं 12th Math formula के लिए, इंटरमीडिएट एग्जाम्स वालों के लिए मैथ्स गणित का यहाँ पे सूत्र, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हम लोग सबसे पहला यहाँ पे सूत्र देखते हैं त्रिकोणमिति फलन, है ना, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से दोस्तों आप सभी के एग्जाम्स में 10 मार्क्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सारे के सारे फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस रहते हैं, इसलिए दोस्तों 10 नंबर अगर चाहिए तो इस फार्मूला को आपको 100% याद करने ही करने होंगे। चलिए देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला सूत्र है, यदि साइन थीटा बराबर एक्स तो थीटा का मान साइन इनवर्स एक्स, बिल्कुल है ना। अगर साइन थीटा का मान अगर एक्स दिया रहेगा दोस्तों, ठीक है, तो थीटा का मान यहाँ से इसको हम लेके जाएंगे इधर तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। देखिए पूछा जाता है, ये पूछा जाता है, याद रखिएगा। अब अगर यही साइन इनवर्स एक्स बराबर अगर थीटा रहे तो साइन थीटा का मान भी एक्स के बराबर हो जाएगी, बिल्कुल वाइस वर्सा जैसे को तैसा। इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं, तो इसको भी हम लोग इसी तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक और फार्मूला आता है दोस्तों कि sine into sine inverse x का मान एक्स। अब देखिए दोस्तों इसको कैसे हम लोग करते हैं, ये बहुत ही सिंपल है। अब देखिए साइन और गुणे साइन इनवर्स एक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन इनवर्स एक्स को दोस्तों हम लोग लिख सकते हैं वन बटा साइन एक्स, तो यहीं पे वन बटा साइन एक्स, ये से एक गया है ना, साइन से साइन, साइन से साइन गया तो कितना बचता है, एक्स के बराबर हो जाता है दोस्तों। ये एक्स इधर चला जाएगा तो एक्स के बराबर हो जाता है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न ये फार्मूला है, sine into sine inverse x का मान एक्स। अब अगर साइन इनवर्स साइन एक्स रहेंगे फिर भी एक्स आएगा। तो इस चार पांचों फार्मूला को आप लोग याद रख लें। अब देखिए टेन इनवर्स एक्स बराबर cot inverse one by x, cot inverse x बराबर tan inverse one by x, इसी तरीके से साइन इनवर्स एक्स बराबर Cosec inverse one by x, समझ में आ रही है ना, बिल्कुल इसी तरीके से आपको याद रखने हैं। तो ये था दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला। चलिए अब अगले फार्मूले की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट फार्मूला के रूप में ये तो बहुत ही वीवीआई है, ये तो सभी को याद रहने चाहिए दोस्तों। तीनों फार्मूला हर एक एग्जाम्स में हर एक बार पूछा जाता है। Sine inverse x plus cos inverse x का मान पाई बाय टू मतलब 90 डिग्री के बराबर होती है। फिर उसी तरीके से सेक और कॉसेक देख सकते हो, साइन और कॉस का मिलन, सेक और कॉसेक का मिलन, टेन और कॉट का मिलन, ठीक है, और सभी का मान यहाँ पे 90 डिग्री होती है, कितना, पाई बाय टू। तो याद रखिएगा दोस्तों, देखिए सभी एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं ये, समझ में आ रही है ना। Sine inverse x plus cos inverse x का मान पाई बाय टू यहाँ पे आंसर हो जाती है। चलिए अगला सूत्र की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट सूत्र है, यहाँ पे कहा गया है कि tan inverse x plus tan inverse y, बिल्कुल। अब tan inverse x plus tan inverse y, फिर tan inverse x minus tan inverse y, देखिए ना प्लस फिर माइनस यहाँ पे है दोस्तों, ठीक है ना, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस है। इसका जो सूत्र होता है दोस्तों देखिए tan inverse x plus tan inverse y का टेन इनवर्स, उसके बाद यहाँ पे एक्स प्लस वाई, अगर प्लस रहेगा दोस्तों प्लस में तो ऊपर में हम लोग को प्लस रहना है, फिर नीचे में one minus x into y, इस तरह के फार्मूला याद रखना है अगर प्लस वाले हैं। अगर, अगर इसी में माइनस रहेगा दोस्तों टेन इनवर्स, अगर माइनस रहेगा बीच में जैसे यहाँ पे दिया गया है तो एक्स माइनस वाई और बटा में वन प्लस एक्स वाई, मतलब जहाँ जहाँ प्लस है वहाँ माइनस कर देना है, जहाँ माइनस है वहाँ प्लस कर देनी है। तो ये दोनों फार्मूला आप लोगों को याद, एक याद रखोगे दोनों याद हो जाएगी, ठीक है। फिर उसी तरीके से है cot inverse x plus cot inverse y का मान cot inverse x y minus one, क्या है दोस्तों एक्स वाई माइनस वन बटा एक्स प्लस वाई। इसका सिर्फ और सिर्फ उल्टा है, जैसे यहाँ पे वन माइनस एक्स वाई नीचे में था तो ये ऊपर में आ गया है, ठीक है, ये ऊपर में आ गया है। देखिए इसका जो मान हो जाता है कॉट इनवर्स एक्स वाई, अगर प्लस रहेगा तो एक्स वाई माइनस वन, ठीक है, अब बट्टा में एक्स प्लस वाई, समझ में आ रही है ना। अगर यहाँ पे अगर माइनस रहेगा दोस्तों बीच में तो cot inverse x y plus one अब बट्टा में वाई माइनस एक्स, क्या हो जाएगा वाई माइनस एक्स, समझ में आ रही है ना। ये देख लेना एक्स माइनस वाई नहीं वाई माइनस एक्स, क्योंकि यहाँ पे माइनस में वाई लगा हुआ है। तो इस तरह के फार्मूला को आपको याद रखने की ज़रूरत है। चारों फार्मूला को एक बार देख लीजिए। इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए दोस्तों टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, मैं वहाँ पे आप लोगों के लिए सेंड कर दिया हूँ, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन, अगले फार्मूला की ओर बढ़ रहे हैं। ये तो बहुत ही फार्मूला बेस्ट है दोस्तों। देखिए 2015, 16, 17, 18, 19 हर एक बार ये क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे आपको, याद रखिएगा। टू टेन इनवर्स एक्स का मान है ना, ये तीन फार्मूला होता है दोस्तों, याद रखिएगा, तीन फार्मूला, तीनों में से आपको कोई भी ऑप्शंस में दे सकते हैं। तो टू टेन इनवर्स एक्स बराबर जो मान हो जाता है दोस्तों, एक तो टेन इनवर्स टू एक्स बट्टा वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाती है, फिर साइन इनवर्स टू एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर हो जाता है, और एक होता है cos inverse one minus x square बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर। ये सारे फार्मूला है दोस्तों, तीनों फार्मूला को आप लोग याद रखिएगा, एक बार जरूर देख लीजिएगा एग्जाम से पहले पहले। बहुत ही शानदार ये चप मतलब क्वेश्चन है दोस्तों, फार्मूला है। देखिए ना, हर एक एग्जाम में पूछे ही गए हैं, ये कभी कभी पूछे जाते हैं दोस्तों। ये ये formula sine inverse x plus sine inverse y, हालांकि आपको याद रखने ही रखने हैं। Sine inverse x plus sine inverse y का मान साइन इनवर्स में x root under one minus y square, फिर plus y minus x square होता है, ठीक है। फिर माइनस वाले में यहाँ पे बीच में सिर्फ माइनस होता है और बाकी सेम टू सेम वही रहता है। समझ में आ रही ना? आप एक याद रखो, दोनों याद हो जाएगी। देखिए प्लस है तो यहाँ पे प्लस, माइनस है तो यहाँ पे माइनस। अब देखिए cos inverse x plus cos inverse y का मान cos inverse x y minus root under one minus x square one minus y, ये प्रश्न जो कभी कभी पूछे जाते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों याद तो आपको रखने ही है, कभी भी पूछ दिए जा सकते हैं। अगर नहीं आती है तो दूसरा भी क्वेश्चन बना सकते हो, सौ क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। जो आपको नहीं याद है उसको छोड़ते चले जाना है। अब देखिए दोस्तों यही फार्मूला है, यहाँ पे एक्स एक्स वाई माइनस ये बाकी यहाँ का यहाँ तक सेम है सारे। अगर प्लस माइनस की बात करें तो प्लस वाला में माइनस और माइनस वाला में प्लस यहाँ पे हो जाती है। तो ये सारे फार्मूला आप लोग को याद रखने की जरूरत है। अब यहाँ पे नेक्स्ट फार्मूला है दोस्तों एक tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z. हम लोगों ने ये पढ़ा था tan inverse x plus tan inverse y, ठीक है, ये पढ़ा था हम लोगों ने दोस्तों, जिसका मान था आपका tan inverse x plus y बट्टा में वन माइनस एक्स वाई, ठीक है, प्लस वाले की बात हो रही है। अब यहाँ पे तीन हुआ है टेन इनवर्स जेड तक, तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे टेन इनवर्स, ठीक है, x plus y plus z, उसके बाद तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे घटा के, अब बट्टा में one minus x y minus y z minus z. ये भी कभी कभी पूछा जाता है, ये भी जो है दोस्तों बारह बारह जो दिया गया यहाँ पे फॉर्मूला, ये भी कभी कभी देखने को मिलते हैं, लेकिन आप लोग को याद करने की ज़रूरत है, इसलिए देख लेना एक बार, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा दोस्तों, ये सबको डाउनलोड करने का जरूर एक बार कर लीजिएगा। चलिए अगले फार्मूला की ओर बढ़ते देखिए इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री में कितने फार्मूला है और कितने पूछे जाते हैं। अभी तो काफ़ी सारे बचे हुए हैं दोस्तों, डिफ्रेंसिएशन का, इंटीग्रेशन का मेन तो वो है, उसके बाद थ्री डी का, वेक्टर का, बहुत सारे हैं दोस्तों, इसका दो पार्ट आने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स का मान कॉस जो होता है वो cosec inverse one by x, जो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था। फिर कॉस इनवर्स एक्स का मान sec inverse one by x, उसका उल्टा। अब देखिए टेन इनवर्स एक्स बराबर cot inverse one by x इत्यादि, ये तीनों आप लोगों को मैंने बता दिया था स्टार्टिंग में ही, ठीक है। अब एक मेन चीज़ आता है दोस्तों कि अगर साइन इनवर्स माइनस एक्स रहेगा, देखिए साइन इनवर्स अगर माइनस एक्स रहेगा दोस्तों तो ये हो जाएगा माइनस साइन इनवर्स एक्स। इसको आप लोग को याद रखने हैं, बहुत बार ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे बोर्ड परीक्षा में। अब कॉस इनवर्स माइनस एक्स रहता है तो pi minus cos inverse x हो जाती है। देखिए पाई किस किस में है दोस्तों, कॉस में है, सेक में है और कॉट में है। किस में है दोस्तों, कॉस, कॉस सेक कॉट। देखिए दो पाँच और ये छः में है।
ठीक है ना। सेक इनवर्स माइनस एक्स तो pi minus sec inverse x होता है, वही है दोस्तों। देखिए सब में साइन इनवर्स एक्स तो minus sine inverse x, cos cos tan tan, cosec cosec, sec sec, cot cot, समझ में आ रही ना। लेकिन तीन में कॉस में, सेक में और कॉट में पाई माइनस हो जाती है, ठीक है, तो याद रखिएगा। और बाकी में जो रहता है वही आंसर आ जाती है। जैसे यहाँ पे tan inverse x minus x है तो minus tan inverse x, cosec inverse minus x है तो माइनस कोसेक इनवर्स एक्स, ठीक है। सेक इनवर्स माइनस एक्स है तो pi minus sec inverse x, cot inverse minus x है तो pi minus cot inverse x. ये फार्मूला है सारे दोस्तों, देखो पूछा हुआ प्रश्न ये सारे, और मैंने भी कई कई बार ये, ये इस तरह के फार्मूला आप लोग को मॉडल सेट में बताए हैं। चलिए अगले फार्मूला की ओर हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। एक फार्मूला ये भी है, इसको भी आप लोग ध्यान में रख लीजिएगा। अगर टू साइन इनवर्स एक्स, जैसे टू टेन इनवर्स एक्स था दोस्तों, उसका मैंने फार्मूला बताया, तीन तीन फार्मूला साइन इनवर्स में भी, कॉस इनवर्स में भी और टेन इनवर्स में भी। लेकिन जब आपको टू साइन इनवर्स एक्स दिया रहेगा तब ये फार्मूला याद रखिएगा, sine inverse two x root under one minus x square, two cos inverse x रहेगा तो cos inverse two x square minus one, three sine inverse x रहेगा तो sine inverse three x minus four x cube, ठीक है। अगर थ्री कॉस इनवर्स एक्स रहेगा तो cos inverse four x cube minus three x, फिर थ्री टेन इनवर्स एक्स रहेगा तो tan inverse three x minus x cube बट्टा one minus three x square. ये थोड़ा सा देखो कॉम्पिटिटिव हो जाता है दोस्तों, ये फार्मूला को रटना याद रखना, ठीक है। कभी कभी पूछ दिया जाता है, इसलिए आप लोग को ये ध्यान में रखना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट अभी याद करोगे तो रटे मतलब याद होगा नहीं दोस्तों, लेकिन एग्जाम से पहले पहले जितने भी फार्मूला है एक बार नज़र से दोहरा लेना सामने में रख के, ठीक है। और जब भी आप क्वेश्चन बनाओ तो इस तरह के फार्मूला को हमेशा साथ में रखो, तब आपको धीरे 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 क्या होगी, याद होते रहेगी, ठीक है। ये फार्मूला कभी कभी पूछा जाता है, हालांकि जो इससे पहले मैंने बताया उस तरह के फार्मूला काफ़ी बार देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं दोस्तों डिफ्रेंसिएशन का फार्मूला, बहुत ही शानदार है दोस्तों डिफ्रेंसिएशन का फार्मूला को याद रखना। देखिए अगर x के पावर n रहेगा दोस्तों, यहाँ पे अगर x के पावर n रहेगा और इसका d by D x मतलब डिफ्रेंसिएशन निकालने का रहेगा तो ये होता है n x n minus one. क्या होता है दोस्तों, ये जो होता है ना वो आपको इधर भी गुना में आ जाती है, जैसे एन एक्स और एन जो रहेगा जितना उसमें से माइनस वन घटा देंगे। जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर है दोस्तों, इसका डिफ्रेंसिएशन बोलेगा निकालने के लिए तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एन का मान दो है, ठीक है, तो n n x n minus one करेंगे ना, तो यहाँ पे एन कितना है दो, तो two x two minus one, तो ये हो जाएगा टू एक्स के पावर टू में से गया तो एक, तो टू एक्स। तो ये फार्मूला आ जाता है दोस्तों, अगर x के पावर n रहेगा तो x n x n minus one. अगर कांस्टेंट रहेगा दोस्तों, यहाँ पे डी अपॉन डी एक्स अगर एक रहेगा, ठीक है, तो इसका मान जीरो हो जाता है, एक दो तीन, मतलब कोई भी कांस्टेंट मान रहेगा तो उसका मान जीरो के बराबर हो जाती है। अब साइन एक्स का कॉस एक्स हो जाता है, कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स। देखिए एक चीज़ मैं बता दूँ, जो भी डिफ्रेंसिएशन का मान आता है दोस्तों निकालने के बाद, वही क्या होता है इसका दोस्तों इंटीग्रेशन में उल्टा हो जाता है। जैसे यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन साइन एक्स का कॉस एक्स होता है तो यहाँ पे इंटीग्रेशन कॉस एक्स का साइन एक्स हो जाती है, समझ में आ रही है ना। इंटीग्रेशन जो है दोस्तों उल्टा हो जाता है, ठीक है। साइन एक्स का कॉस एक्स अगर डिफ्रेंसिएशन हो रहा है तो कॉस एक्स का साइन एक्स दोस्तों इंटीग्रेशन हो जाती है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो साइन एक्स का differentiation cos x, cos x का minus sine x, tan x का sec square x, cot x का माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। फिर कॉसेक एक्स का दोस्तों minus cosec x into cot x. अब अगला फार्मूला है दोस्तों यहाँ पे सेक एक्स, तो सेक एक्स सेक एक्स का होता है sec x into cot x. ये छः छः फार्मूला है दोस्तों, आपको याद करने ही करने है ये छः फार्मूला, ठीक है। बहुत ही शानदार ये फार्मूला है सारे, इसलिए आपको याद रखने ही रखने हैं ये सारे फार्मूला। देखिए एक बार फिर से समझते हैं, साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स। देखिए माइनस में तीन तीन होता है दोस्तों, एक साइन एक्स, एक कॉट एक्स, एक कॉसेक एक्स, समझ आए ना, कॉस एक्स, कॉट एक्स और कॉसेक एक्स, ये तीनों माइनस में होती है। साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, tan x का sec square x, cot x का minus cosec square x, cosec x का minus cosec x into cot x, sec x का sec x into cot x. ये सारे आप लोग को देखिए पूछा हुआ है, काफ़ी बार देखने को मिलेंगे और इस बार भी इस बार भी परीक्षा में दोस्तों इस तरह के प्रश्न पूछेंगे ही पूछेंगे, इसलिए आपको ध्यान में रखना है और इसको दो से तीन बार आपको रट लेनी है, रट लेनी है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले फार्मूला की ओर बढ़ रहे हैं। अब ई के पावर एक्स में कुछ भी रहेगा दोस्तों तो वही मान आ जाएगा। ई के पावर एक्स में अगर कुछ भी रहेगा तो वही मान आ जाएगा ई के पावर एक्स ही, ठीक है। अब यहाँ पे लॉग एक्स का अगर पूछा जाए दोस्तों, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन तो ये हो जाता है वन बाय एक्स, ठीक है। अब साइन इनवर्स एक्स का, वहाँ पे तो सिर्फ साइन का, साइन एक्स का था दोस्तों जो कॉस एक्स हो जाता था, लेकिन अगर साइन इनवर्स एक्स रहेगा तो वन बटा root under one minus x square याद रखिएगा। अगर कॉस इनवर्स एक्स रहेगा तो सेम रहेगा, लेकिन माइनस वन आ जाएगा, वन के जगह पर माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। अब टेन इनवर्स एक्स का वन बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर है तो उसी तरीके से कॉट इनवर्स एक्स का सेम रहेगा, लेकिन माइनस वन बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगी। देखिए एक फार्मूला आपको याद रखनी है दोस्तों, बाकी सारे आपको बनते चले जाएंगे। साइन इनवर्स एक्स का याद है तो कॉस इनवर्स एक्स का भी बनते चले जाएंगे, ठीक है। साइन इनवर्स एक्स का देखिए क्या होगा, वन बटा रूट अंडर में वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो कॉस इनवर्स एक्स का हो जाएगा माइनस वन बटा root under one minus x square, ये हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स का और ये हो जाएगा आपका कॉस इनवर्स एक्स का। अब वन बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर ये होता है टेन इनवर्स एक्स का और ये होता है कॉट इनवर्स एक्स का। आ रही है ना समझ में? इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं दोस्तों, इसलिए याद रखिएगा। बहुत ही शानदार ये formula. अब यहाँ पे दोस्तों सेक इनवर्स एक्स और कोसेक इनवर्स एक्स का है, तो सेक इनवर्स एक्स का जो होगा वही कोसेक इनवर्स एक्स का होगा, लेकिन माइनस लग जाएगी। जैसे यहाँ पे सेक इनवर्स एक्स का है दोस्तों वन बटा एक्स रूट अंडर में एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, और कोसेक इनवर्स एक्स का हो जाएगा माइनस वन एक्स इंटू में रूट अंडर में एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। इसलिए याद रखिएगा ये सारे फार्मूला को दोस्तों, ये दोनों फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है दोस्तों इस तरह के फार्मूला, ठीक है। ये जो है दोस्तों सोलह सत्रह में जो दिया गया है, एक यहाँ पे डी बाई डी एक्स, अगर ए के पावर एक्स रहेगा, ए के पावर एक्स, तो ये हो जाता है दोस्तों ए के पावर एक्स तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन ये लॉग ए में बदल जाता है ना, लॉग ए में। जैसे यहाँ पे दोस्तों थ्री के पावर एक्स है, इसका अगर फार्मूला आप लोगों से पूछा जाए तो three x into log three, आ रही है समझ में, ये आपको यहाँ पे आंसर हो जाएगी। तो इसलिए इस फार्मूला को आपको याद रखने की ज़रूरत है, A x into log E A, ठीक है, लॉग ए जो मान रहेगा वही मान आ जाएगी यहाँ पे। तो इस तरह के फार्मूला को हम लोगों ने यहाँ पे देखा है दोस्तों। इसके बाद के फार्मूला यहाँ पे इंटीग्रेशन का बचा हुआ है दोस्तों, इंटीग्रेशन का फार्मूला, ठीक है, और साथ में वेक्टर थ्री डी और साथ में प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन पर मतलब फार्मूला, ये तीन चैप्टर का अभी बचा हुआ है। अभी हम लोगों ने पढ़ा इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री और डिफरेंशिएशंस का। अगले वीडियोज में हम लोग कवर करेंगे दोस्तों इंटीग्रेशन का फार्मूला, वेक्टर थ्री डी का और प्रोबेबिलिटी का। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जैसे ही इस, इसका भी आप लोगों को लिए अपलोड होगा, एक बार चेक कर लेना दोस्तों डिस्क्रिप्शन, या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हो पार्ट टू फार्मूला का, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे काफ़ी सारे फार्मूला को आप लोगों को याद कराया है, और इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे टेलीग्राम का, या फिर आप जा सकते हो दोस्तों इस वेबसाइट पे stark study point dot com, Google पे लिखिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तैयारी करते रहिए आप लोग अपनी एग्जाम्स को और भी काफ़ी अच्छे से, ठीक है। और इस तरह के फार्मूला को सारे को याद रख लेना है, पूछा हुआ सारे फार्मूला थे। चलिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।